नमस्ते बच्चों, मेरा नाम है विनी। आज हम बात करेंगे बारहखड़ी के बारे में। क्या आपको पता है कि बारहखड़ी क्या होती है? नहीं तो चिंता ना करें, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। देखिए, बारहखड़ी हिंदी भाषा में अक्षरों का संग्रह होता है। जैसे कि आपने आ को सुना ही होगा। आ के बाद हमारे पास आ, ई ई, उ ऊ और ऐसे ही इन सभी अक्षरों को मिलाकर हम बारहखड़ी कहते हैं। इन अक्षरों को सीखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि ये हमें हिंदी भाषा के शब्दों को पढ़ाने, पढ़ने और लिखने में मदद करते हैं। जब हम बारहखड़ी को अच्छे से सीख लेते हैं तो हम हिंदी भाषा में किताबें पढ़ सकते हैं, कहानियाँ सुन सकते हैं और ख़ुद के शब्द भी लिख सकते हैं। तो बच्चों, अब आपको पता चल गया है कि बारहखड़ी क्या होता है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। हिंदी वर्णमाला में 11 स्वर होते हैं। ये स्वर हैं अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋषि, ए ए, ओ, औ, अंग, आहा। ये स्वर भाषा के मूल ध्वनि अवयव होते हैं और वे शब्दों को पूरा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब आप भी इन अक्षरों को सीखने के लिए तैयार हो जाओ। मैं आपको बारहखड़ी सिखाने में मदद करूंगा। तो चलिए हम साथ मिलकर इस सफ़र का आनंद लें। तो चलो पहले स्वरों को समझते हैं। अ से अम्मा, जो कि हमारी माँ होती है, जो कि प्यारी होती है। आ से आलू, जो कि सब्जियों का राजा कहते हैं। ई से होती है इमली, जो हमें खट्टा और मीठा स्वाद देती है। और ई से होती है ईंट, जो हमारे घर को निर्माण करने में मदद करती है। ऊ से होता है उल्लू, जो हमें रात के समय ज़्यादा दिखाई देता है। ऊ से होता है ऊंट, जो कि रेगिस्तान का घोड़ा कहा जाता है। ऋषि से होता है ऋषि, जो तपस्या में लीन होते हैं और तप करते हैं। ए से होता है ए से होती है एड़ी, जो हमारे पैर के निचले हिस्से को कहते हैं। ए से ऐनक, इसको हम चश्मा भी कहते हैं, जिससे हम साफ देख पाते हैं। ओ से होता है ओखली, ओखली जिसमें हम अपने मसालों को कूटते हैं। औ से होता है औरत, अंग से होते हैं खट्टे मीठे अंगूर, और अंततः अह आता है। फिर आता है का से कबूतर, जो कि एक पक्षी है। फिर खा से होता है खरगोश, जो सफ़ेद कलर का प्यारा सा छोटा सा जानवर होता है। गा से है गमला, गमले में हम छोटे छोटे पौधे लगाते हैं जो हमें फूल देते हैं। घा से घर, हम सभी का एक घर होता है ना।
अड़ा। चा से होता है चम्मच, जिससे हम खाना खाते हैं। छा से होती है छतरी, जो हमें बारिश में भीगने से बचाती है। जा से होता है जग, जिससे हम पानी पी सकते हैं। झा से होता है हमारा प्यारा झंडा, हमारा तिरंगा। और फिर ञा है लाल लाल टमाटर, जो कि हम सब्जी में और सलाद में खाते हैं। ठा से होता है ठेला गाड़ी, जिस पे मजदूर सामान ले जाते हैं। डा से होता है डमरू, जिससे मदारी बंदर का नाच दिखाता है। और ढा से होता है ढक्कन, जो कि हमें हमारे बर्तनों को ढकने के लिए काम होता है। न्या से ना, ता से तरबूज, तरबूज तो आप सभी ने खाया होगा। था से थर्मस, जिसमें हम कोई भी चीज़ को गर्म रख सकते हैं। दा से होता है दांत, जो हमें चबाने में मदद करता है। धा से होता है धनुष, जिससे हम तीर चलाते हैं। ना से होता है नल, नल से पानी आता है। पा से पतंग, जो कि हम संक्रांति पे उड़ाते हैं। फा से होते हैं फल, बहुत सारे फल होते हैं, आपने तो खाई होंगे। बा से बतख, जो क्वैक क्वैक करती है। भा से होता है भालू, भालू एक जानवर है जिसको शहद बहुत प्यारा होता है। माँ से मछली, मछली जल की रानी है, सुना ही होगा। या या से यज्ञ, जिससे हम पूजा अर्चना करते हैं। रा से होता है रस्सी, रस्सी पानी में, रस्सी कुएं में से पानी निकालने के लिए काम में आती है। ला से लट्टू, जिससे हम बचपन में खेलते थे। वा से होता है वन, वन में होते हैं जंगली जानवर। सा से होता है शेर, जो कि जंगल का राजा भी होता है। सा से षटकोण, जिसकी छह भुजाएं होती हैं। सा से होता है सब्जी। और हा से होता है हल, जो किसान अपने खेतों में उपयोग करता है खेती करने के लिए। शा से छतरी, त्रा से होता है त्रिशूल और ज्ञा से होता है ज्ञानी। तो बच्चों, आज हमने हिंदी वर्णमाला के सारे अक्षर सीख लिए।